नमस्कार, मैं सुशील पाल और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India. सोशल मीडिया पर कुछ लोग तेजी से हज सब्सिडी को लेकर अफवाहें फैला रहे हैं। हज सब्सिडी के मामले को सोशल मीडिया पर लोग हिंदुओं की धार्मिक यात्राओं पर सब्सिडी ना दिए जाने की बात लिखकर वायरल कर रहे हैं।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
Viral post में कहा जा रहा है कि हज यात्रा के लिए तो सरकार सब्सिडी देती है, लेकिन हिंदू तीर्थ स्थलों की यात्रा के लिए कोई सब्सिडी क्यों नहीं देती। और MTTV India ने ऐसी वायरल पोस्ट के बाद सब्सिडी के मामलों की पड़ताल की है, जिसके मुताबिक आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने हज यात्रियों को 2018 से यात्रा सब्सिडी देना बंद कर दी है। सरकार ने यह निर्णय सुप्रीम कोर्ट के 2012 के फैसले के मद्देनजर किया था, जिसमें हज सब्सिडी 2022 तक धीरे-धीरे खत्म करने का निर्देश दिया गया था। इसके साथ ही आज हम आपको राज्य सरकारों द्वारा संचालित तीर्थ यात्राओं को प्रदान की जाने वाली सब्सिडी की जानकारी दे रहे हैं, क्योंकि हिंदुस्तान में तमाम राज्य सरकारें अजमेर से लेकर यरूशलेम तक की तीर्थ यात्रा के लिए सब्सिडी दे रही है। कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए तो ज़्यादातर सरकारें भारी मात्रा में सब्सिडी देती है। कई राज्य विभिन्न धार्मिक स्थलों की तीर्थ यात्रा को सब्सिडी देती है, जिनमें से कई राज्य वरिष्ठ नागरिकों को मुफ्त यात्रा और अन्य सुविधाएं भी प्रदान करती हैं। और इसी में सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान सरकार की। राजस्थान में साल 2013 में कांग्रेस सरकार ने वरिष्ठ नागरिक तीर्थयात्रियों के लिए सभी खर्चों वाली रेलवे यात्रा शुरू की, लेकिन भाजपा सरकार ने इस योजना के नाम में बदलाव किया और इसको हवाई सेवा से भी जोड़ दिया गया। इस योजना को देवस्थान विभाग की वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना के नाम से जाना जाता है। चालू वर्ष की योजना में सरकार ने श्रद्धालुओं को जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम, वैष्णो देवी, तिरुपति, द्वारिकापुरी, अमृतसर सहित 13 स्थानों की यात्रा करवाई थी, जिसमें साल 13-14 में 41,390 तीर्थयात्रियों को, 14-15 में 6,914 और 15-16 में 8,710 और 18-19 में 7,164 लोगों को लाभान्वित किया गया था। ये सभी आंकड़े और इस योजना की जानकारी आप देवस्थान विभाग राजस्थान सरकार की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। खैर, अब दिल्ली सरकार क्या सुविधा देती है वो भी जान लीजिए। दिल्ली सरकार हर साल 60 साल से अधिक आयु के नागरिकों को मुफ्त तीर्थ यात्रा करा रही है। सरकार तीर्थयात्रियों को वातानुकूलित बसों और ट्रेन से यह यात्रा करवा रही है, जिसमें 3 दिन और 2 रात की यात्रा में सरकार होटल में रहने, बस और भोजन का खर्च उठाने के साथ ही नागरिक का 2 लाख रुपए का बीमा भी देती है। इस योजना के तहत शुरुआती तौर पर 5 तीर्थ स्थलों का चयन किया गया था, जिसमें मथुरा, वृंदावन, हरिद्वार, ऋषिकेश, नीलकंठ, पुष्कर, अजमेर, अमृतसर, वाघा और वैष्णो देवी शामिल है। और अब चलिए मध्य प्रदेश सरकार की ओर।
2012 में मध्य प्रदेश सरकार ने भी मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना नाम से सुविधा शुरू की थी। ये अपनी तरीके की पहली ऐसी योजना थी जिसमें रामेश्वरम की यात्रा के लिए प्रदेश के उन वरिष्ठ नागरिकों को शामिल किया गया जो आयकर का भुगतान नहीं करते हैं। सरकार ने शुरू में 17 तीर्थ स्थानों की लिस्ट बनाई, जिसमें मुसलमानों के लिए अजमेर शरीफ, बौद्धों के लिए गया, सिखों के लिए अमृतसर और जैनों के लिए श्रवण बेलगोला और समेत शिखर, ईसाइयों के लिए वेलांगन्नी चर्च नागपट्टिनम तमिलनाडु में जो स्थित है को शामिल किया और हिंदुओं के कई तीर्थ स्थलों मसलन वैष्णो देवी, अमरनाथ, तिरुपति, काशी, बद्रीनाथ, केदारनाथ, द्वारकापुरी, जगन्नाथ, हरिद्वार, शिरडी और रामेश्वरम की तीर्थ यात्राओं का विकल्प दिया गया। 60 साल से अधिक के लोग और 65 साल से अधिक के वृद्ध सहायकों के साथ ये यात्राएं फ्री में करते हैं। उनका रुकना, आना जाना और खाना सरकार की तरफ से होता है। वहीं भाजपा सरकार ने विदेश स्थित तीर्थ यात्रा के लिए भी सुविधाएं प्रदान की थी, जिसमें सरकार तीस हजार रुपये या पचास फीसदी खर्च खुद वहन करती थी। इन तीर्थ स्थलों में ननकाना साहिब, हिंगलाज माता मंदिर जो पाकिस्तान में है, मानसरोवर चीन में जो स्थित है, अंकोरवाट कंबोडिया में जो स्थित है, सीता मंदिर श्रीलंका में जो है स्थित है, उन्हें शामिल किया गया। गुजरात सरकार ने 2001 से मानसरोवर यात्रा करवा रही है। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने गुजरात के सत्तानवे स्थापना दिवस के अवसर पर तो श्रवण तीर्थ दर्शन योजना और सिंधु दर्शन यात्रा भी शुरू की। सरकार मानसरोवर यात्रा पर जाने वाले तीर्थयात्रियों को तेईस हजार रुपये सहायता देती है। अब तक कई नागरिक इस यात्रा का आनंद ले चुके हैं। चार दिवसीय सिंधु यात्रा के लिए सरकार पंद्रह सौ रुपये यात्रियों को देती है। वहीं उत्तराखंड सरकार ने साल 2014 में वरिष्ठ नागरिकों के लिए मेरे बुजुर्ग मेरे तीर्थ नाम से योजना शुरू की थी। इस योजना के तहत श्रद्धालुओं को गंगोत्री, बद्रीनाथ और रीठा मीठा साहिब जैसे धर्मस्थलों की यात्रा करवाई जाती है। साल 2017 में भाजपा सरकार ने इस योजना का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय मातृ पितृ कर दिया। साथ ही गंगोत्री और बद्रीनाथ के अलावा राज्य के पौड़ी जनपद स्थित ताड़केश्वर महादेव मंदिर, कुमाऊं के जागेश्वर धाम, उधम सिंह नगर के नानक माता, हरिद्वार के पिरान कलियर दरगाह आदि की यात्रा को भी इसमें शामिल किया गया था। इसके साथ ही बात अगर हरियाणा की की जाए तो यहाँ के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने 6 मार्च 2017 को वरिष्ठ नागरिकों के लिए तीर्थ दर्शन नामक योजना की घोषणा की। इस योजना के तहत बीपीएल वाले वरिष्ठ नागरिकों को निःशुल्क यात्रा करवाई जा रही है, लेकिन जो वरिष्ठ नागरिक बीपीएल वर्ग में नहीं आते हैं उनको 70% राशि विभाग और 30% लाभार्थी भुगतान करेगा। इस योजना में भारतीय रेलवे कैटरिंग और टूरिज्म कॉरपोरेशन द्वारा प्रत्येक वर्ष अधिकतम 250 वरिष्ठ नागरिकों को विशेष स्थलों पर ले जाया जाता है, जिसमें 50 बुजुर्ग तीर्थयात्रियों को सरकार लद्दाख में सिंधु दर्शन के लिए दस हजार रुपए, जबकि 50 बुजुर्ग नागरिकों के मानसरोवर की यात्रा के लिए पचास हजार रुपए देती है। सरकार ने सिंधु यात्रा के लिए 5 लाख रुपए और मानसरोवर यात्रा के लिए 25 लाख रुपए दिए हैं। इसी तरह छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, असम, उड़ीसा की सरकार भी योजनाओं के माध्यम से हिंदू यात्राओं पर पैसा खर्च कर रही हैं। वहीं तमिलनाडु में तो ईसाइयों और हिंदुओं दोनों को सब्सिडी मिलती है। ईसाइयों को यरूशलेम और हिंदुओं को मानसरोवर के लिए चालीस हजार और नेपाल के मुक्तिनाथ जाने के लिए दस हजार रुपये धनराशि दी जाती है, जबकि 500 ईसाइयों को यरूशलेम जाने के लिए बीस-बीस हजार रुपये सब्सिडी दी जाती है। लेकिन इन सब के बीच कुछ ऐसे राज्य भी हैं जहां ये सुविधाएं नहीं दी जाती हैं, जिसमें पश्चिम बंगाल, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और केरल की सरकारें शामिल हैं, जो तीर्थयात्रियों को कोई सब्सिडी नहीं देती।